लगातार रेल्वे प्रिशासन यात्री के सुभधाओं के लिए लगातार अनी को कारिक करता रहता है जिहां छप्रा से चलने वाली कई ट्रेने प्रभावित हुई है यह था आग ब्लॉग दीजन के कार्ण ट्रेनों को किया गया है रद और शौर्ट टैर्मिनेट रेल्वे प्रिशासन दोरा यात्री सुभधा में उन्नेयन और परिशालनी के सुगमता के लिए कई ट्रेनों को कैंसल किया गया है तो आपको बता दे चलें इसमें छप्रा से चलने वाली कई ट्रेने प्रभावित रहेंगी आजानकारी जनसंपर प्रादिकारी अशोक कुमा ने प् साथे कि कौन सी ट्रेने रद दिखी गई है 15105-1506 शप्रा नोटनुवा एक्सप्रेस 13 सितंबर से दो अक्टूबर तक रद रहेगी और कौन सी ट्रेनों को रिश्चेडूल किया गया है 15159 शप्रा दुर्ग एक्सप्रेस दो अक्टूबर तक शप्रा से 60 मिन और 19 सितंबर को शप्रा के स्थान पर सीवान से चलाई जाएगी और गारी शप्रा से सिवान तक रद रहेगी वापसी में 22532 बत्वूरा जंक्षन शप्रा एक्सप्रेस दो अन्थारित मार्क शप्रा तक चलाई जाएगी 11060 शप्रा लोकमाने तिलग टाइमनस एक्सप्रेस अठारा एक्किस तेइस पस्चिस और छबिस दी सितंबर को शप्रा के स्थान पर सीवान से चलाई जाएगी या गाडी शप्रा से सिवान तक रद रहेगी तो आपको बता दे चले लगातार रेलो प्रिशासन यात्रों की सुख सुवधाओं के लिए लगातार काम करता रहता है जालना से 2027 सितंबर को चलने वाली 07651-07652 शप्रा जालना विशिशकाडी शप्रा के स्थान पर गाजी पुस्टिटी में यात्रा समाप्द करने वाली है दिक्षांस एडू टेक लाया है दिक्षांस डिजिटल क्लास दिक्षांस डिजिटल क्लास का उपयोग कर शात्र बना सकते हैं पढ़ाई को बेहद आसान और मज़ेदार दिक्षांस डिजिटल क्लास को स्कूल में बैट कर देखना है तो पेन ड्राइब और स्मार्ट टीवी वनेगा सही माध्यम चलिए अब ये भी जानते हैं कि दिक्षांस डिजिटल क्लास का फ्री स्ट्रक्चर क्या होगा अगर आपको डेमो करना है तो उसके लिए आप दिक्षांस डिजिटल क्लास के यूटूब चैनल को विजिट कर सकते हैं हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब और फेस्बुक पेज को लाइक करना ना भूले धन्यवाद